नमस्कार फाइटर समाचार में आपका स्वागत है पेशाज 5 जुलाई शाम 7 बजे राजेस्थान की खास खबरे उद्यपुर में क्षेत्रिय वन अधिकारी और ततकालिन रेंजर नर्पत सिंग राठोर एसीबी द्वारा ट्रैप कारवई से बच निकले बताया जा रहा है कि भनक लगने से पहले ही भरस्टा चारी सतर्क हो गए ऐसे में कारवई सफल नहीं हो पाई हलांकि एसे भी उद्यपुर की टीम ने दोनों के खिलाफ केस दर्स कर लिया है और आगे की कारवई शुरू कर दिया बताने की नर्पत सिंग रठोर को सेंगरा वन खंड में 22 विगा जमीन को खुर्दबुर्द करने के मामले में हाल ही में निलंबित कर बीकाने भेजा जा चुका है ACB के अडिशनल SP विक्रम सिंग ने बताया कि अप्रैल माह में मौजावद गोगुंदा में तैनात वन पाल ने ACB में शिकायत दी थी कि वाने की विकास कारेकराम के तैथ 10 लाग उर्पे का कमिशन लेने के लिए क्षेत्रियवन अदिकारी रवी माथुरवे रेंजर नर्पत सिंग रठोर पिछले कई महीनों से दबाव बना रही हैं पूरब में वन पाल ने 3,5 लाग उर्पे की राशी दे दी जबकि 6,5 लाग उर्पे के लिए लगतर परतारित कर रहे थे ऐसे में वन पाल ने ACB के टीम से शिकायत की लेकिन दोनों ही शातिर निकले और ACB की कारवई को भाप गए ऐसे में ACB की कारवई विफल रही मंत्री जाहिदा खान से मेरे तीन लाखुर पे दिलवा दो परभारी रंधावा मंत्री जाहिदा खान से हमारे पैसे दिलवा दो राजिस्तन सरकार की सबसे ब्रश्ट मंत्री जाहिदा खान विधायक कामा है जैपुर इस्तित परदेश कॉंग्रिस मुख्याले पर रातो रात लगे पोस्टरों में यही लाइने लिखी गई है ये पोस्टर हैंड रिटन है पढ़ने से ऐसा लग रहा है जैसे कि शिक्षकों ने अपनी पीडा जाहिर की है तबादलों के नाम पर ब्रश्टाचार करने और लाकुर पे लेने के आरोप में शिक्षा राजय मंतरी जाहिदा खान पर लगाए गए है पोस्टर किसने लगाए हैं इसके जानकारी नहीं है सुबा परदेश मुख्याले पहुंचे करमचारियों ने इन पोस्टर को देखा तो होश उड़ गए उन्होंने कांग्रिस के बड़े निताओं को इसके सूश न दी आनन फानन में ये पोस्टर हटवाए गए वैशिक्षा राजर मंतरी जाहिदा खान ने खुद के खिलाफ लगाए पोस्टर्स को रासनितिक शर्यंतर बताया है सीकर में हुई गैंक्स्टर राजू ठीयर्ट मर्डर मामली में पुलिस मुख्याले की और से फरार चल रही आठ प्रादियों की गिरफतारी के लिए 50-50 हजार पे की इनाम की राशी खोशित की गई है इस संबंद में EDG क्राइम दिनेश एममन ने अदेश जारी करती हुए बताया कि थाना उध्योग नगर जिला सीकर में पिशले साल तीन दिसंबर को दर्स राजु ठीहट हत्याकान में शामिल अभियुक्त अमरजित सिंग बिश्नोई वै सरजीत बिश्नोई निवासी बीश्वाल बिकानेर इश्वर कुमावत निवासी रानोली सीकर चरणजीत सिंग उर्फ चिन्नोई निवासी थाना जस्वनगर नगोर सुबाश मुंड उर्फ सुबाश बराल निवासी रानोली सीकर रासकुमार प्रजापती निवासी भिवानी हरियाना नवीन उर्फ बॉकसर निवासी भिवानी हरियाना और सुबाश्ट बनूड़ा निवासी थाना जीन माता पर 50-50,000 पे का इनाम खोशित किया है अलवर्जले के बांसुर में स्कोल से लोटे पोते को दादा बाइक पर लेने पहुंचे जहां स्कोल बस बच्चे को उतार दी है बांसे घर 2 किलो मेटर दूर है दादा पूता बाइक पर 100 मीटर ही चले थे कि तेजर अफ़तार कार ने दोनों को जोरदा टकर मार दी दोनों की मौके पर ही मौत हो गई हादसा हर सौरा पुलिस स्टेशन के पास हुआ थाना इन चार्ज बनवारी लाल मीना ने बताया कि 50 वर्षे दादा जैसिंग सैने की हादसे में मौत हो गई जबकि बुरी तरह घायल पोते 10 वर्षे लवेश को पुलिस ने हास्पिटल पहुचाया जहां से उसे जैपुर रैफर कर दिया इलाज के दुरान लवेश ने भी दम थोड़ दिया खादसे के बाद कार ड्राइवर गाड़ी वई साइड में खड़ी कर फरार हो गया लवेश के पिता संदीब सैने वी एसेफ में जबान है वे जैसल मेर में तैनात हैं पुलिस मामले की जांच कर रही है दोसा जिले में गौत असकरी की 11 साल पुराने मामले में सीकर आई ADJ कोट ने कंटेनर चालक एवं खलासी को साथ साथ साल वे कंटेनर मालिक को 25 वर्षे बबलू निवासी मनसूर पूर यूपी को 3 साल की सजा सुनाई है प्रकर्ण मानसूर थानाक शेतर का है जहां साल 2012 में जैपुर आग्रा नैशनल हाइवे पर गौत असकरी का मामला सामने आया था अपरलो का व्योजक ताराचंद गुजर ने बताया कि मानपूर थाने में ततकालिन सब इंस्पेक्टर जबार थाने 9 अक्टूबर 2012 को रिपोर दर्स करवाई थी कि हाईवे पर मैं जापता गश्ट कर रहे थे रिसकंदरा पुलिस से सूचना मिले कि एक कंटैनर तेजर अफ़तार से मानपूर की तरफ आ रहा है जिसमें गौवंश है पुलिस ने बेरियर लगाकर नाकाबंदी की तो कंटैनर चालक नाकाबंदी देकर सर्विस रोड पर ले आया तदा डिवाइडर को तोड़ता हुआ एक ट्रक से तक्कर देता हुआ थाने की बाहर नाले की दिवार पर चड़ गया पुलिस ने चालक 25 वर्षे साने आलम निवासी मुरादाबाद प्यखलासे 24 वर्षे यासिन शरीफ निवासी रामपूर को दबोच लिया कंटेंडर में 35 गाए एवं बचड़े बेरहमी से ठूस ठूस कर भरे हुए मिले जिनें मुक्त करवाने की कारवय की गई लेकिन तीन गायों की मौत हो गई रेवेन्यू बोर्ड अजमेर के दूस सदस्यों वे एक अधी वक्ता को जिस फोन रिकॉर्डिंग के अधार पर एसी बी ने गिरफतार कर कोट में चलान पेश किया था उस रिकॉर्डिंग को हाई कोट ने नस्ट करने की आदेश दिये हैं जस्टिस विरेंदर कुमार की एकल पीट ने यह रिपोर्टेबल जज्जमेंट शशिकांत जोशे की याचिका पर दिया हाई कोट की जैपूर बेंच ने कहा बिना कानूनी परकिरिया अपनाए किसी भी व्यक्ति का फोन सर्विलांस पर लेकर रिकॉर्ड करना निस्था का हदन है हाई कोट ने इस मामले में याचिका करता का फोन सर्विलांस पर लेने के ग्रह सचिव के तीनों आदेशों को रद कर दिया पर एसीबी को निर्देश दिये कि वह इस मामले में की गई रिकॉर्डिंग मैसेज और इसके समस्त कॉपी को नस्ट कर इसके साथ ही याच सुनेल शर्मा और दलाल वकील शशिकांत जोशी को गिरफतार किया था पाली में संदिक्त हालत में पिता पुतर की मौत हो गई खटना आग की तरह गाम में फैल गई दोनों ही जरीले जानवर के काटने से मौत होने की बात सामने आई है पुलिस जांच में जुटी है इदर शाम को गमगीन महाल में पिता पुतर की अर्थी गाम से निकली तो पर परा साल के बेटे मोहित की तब्यत खराब होने पर परिवार के लोग हॉस्पिटल ले गए जहां जाँश के बाद डॉक्टर ने मोहित को मृत खोशित कर दिया और तरुन को सोजत हॉस्पिटल रैफर किया गया जहां इलास के दुरान उसकी भी मौत हो गई जानकारी के जगदीश परसाद दमामी और उनकी पतनी रिष्टेदार से मिलने पाली गए हुए थे। जवान बेटे और पोते की बाड़ी देख उनका रोरोकर बुरा हाल हो गया। कारवे करते हुए नसीराबाद निवासी, 21 वर्षे जैचंद चौधरी, 23 वर्षे श्रीनगर निवासी सिकंदर और ग्राम कोटडी निवासी 28 वर्षे रवीर चौधरी से मामले में पूस्त आश्ट कर रही है। पुलिस के अनिसार केंट्रोल रूम से सूचना मिली कि CSM मौल पंच शील के पास कुछ यवक यवती से छेड़ चाड़ करे हैं। सोचना मिलते ही पुलिस जाबता मौके पर पहुँच गया, जिसके बार मौके पर मौखोद यवकों को दस्तियाब कर थाने लाया गया। मामले में पिरित यवती ने बताया कि वह योगा मैट लेने के लिए दुकान पर गई थी, इस दुरान तीनों यवकों के द्वारा मैट का बिल बनवाते समय उसका नमबर ले दिया। तीनों यवकों से कॉल कर योगा सिखाने की बात कहने लगे, बाद में तीनों ने पिछा करने लगे और उसके साथ छेड़ छाड़ की। अमास का घर में ही पानी की बालती में शव मिला था, पुलिस ने हत्या का मामला दर्स कर जांच शुरू की थी, जांच के दुरान बच्चे की माता पिता ने दो सदस्यों पर बच्चे की हत्या का रोप लगाया था, पोस्ताश के दुरान बच्चे की ताई गुडिया, पत करके सदर्थाना इलाके में एक मकान से लाखों रुपे के जेवरात और नगदी चोरी का मामला सामने आया है। जब चोरी हुई तब परिवार के सदस्यां दूसरे कमरे में सोय हुए थे। सदर्थाना इलाके के सालम सिंग की ढानी रिवासी शामलाल ने बताया कि उन्होंने खेद में ही मकान बनाया हुआ है। राद को परिवार के सभी सदस्यां खाना खाकर अपने कमरे में सो गए थे। जिस कमरे में जिवरात रखे हुए थे, उसके बाहर का ताला लगा हुआ था, सुबा कमरे की खिड़की तूटी हुई थी। इसके इलावा कमरे में रखे तीन संदू के ताले तूटे हुए मिले, जिन में रखे तीन मंगल सुत्र, दो सोने की अंगूठी सैथ, अन्य जिवरात, वे साथ हजार रपे की नगदी गायब मिली, चोर करीब दस लाग का समान चुरा ले गए। बारांजिले के नेशनल हाइवे 27 पर गजनपुरा के पास किशन गंज की और से आ रही बाइक एन्यंत्रित ओकर डिवाइडर से टकरा गई। तालिस वर्षे फतेपुर निवासी व्यमला बाइक से फतेपुर से बढ़वा जा रहे थे। तब एन्यंच 27 पर, 12 बाइपास पर, गजनपुरा पर, पनोरिमा के सामने चानक बाइक एन्यंत्रित होकर डिवाइडर से टकरा गई। हादसे में दानमल की मौत हो गई, पुलिस मामले की जांच कर रही है। हादसे में जानöर से थे बाल गईंड़ हो गई aún था है। झाल झाल